चलो <coughs> books and authors, questions आएंगे, आप लोग क्वेश्चंस के आंसर दीजिएगा, नहीं पता है तो सुनिएगा। Books and authors, अब रिवीजन शुरू, क्वेश्चंस आते जाएंगे। चलो चलते पहले क्वेश्चन के ऊपर। Who is the author of book title Discovery of India, Bharat एक खोज, किसने लिखी थी जल्दी बताओ। एक बच्चे ने आंसर दे दिया, बहुत फास्ट दिया, सब बच्चों ने दिया, very good very good. Nitish Kumar गलत नहीं दो, सोचो। Discovery of India Jawaharlal Nehru, very good. D option, fourth option, good. Jawaharlal Nehru. Authors जो इंपॉर्टेंट books हैं मुझे लगी वो मैंने डाल दी। Harry Potter is written by, किसने लिखी Harry Potter? Harry Potter important किताब है, किसने लिखी थी? Harry Potter, yes, J K Rowling, good. J K Rowling ने हैरी पॉटर लिखी, लिख लो इसको, लिख लो, लिख लो। J K Rowling Harry Potter, J K Rowling Harry Potter, important किताब है, आएगी। जेके रॉलिंग हैरी पॉटर, ठीक है ना, जेके रॉलिंग हैरी पॉटर। ये देखो Arundhati Roy Booker's Prize, the God of Small, है ना, बुकर्स प्राइज मिला था ना इनको, भारतीय पहली, the God of Small Things, Salman Rushdie, the Midnight Children, याद आ रहा है, सैटनिक वर्सेस, मिडनाइट चिल्ड्रन, इनकी किताबें हैं। The author of world famous Harry Potter. चलिए जेके रॉलिंग हैरी पॉटर, बिल्कुल देर मत करिए, क्वेश्चन बहुत ज्यादा है। Who is the author of the book name Unhappy India? Unhappy India, Unhappy India किसने लिखी थी? यस, अनहैप्पी इंडिया लिखी थी लाला लाल, लाला लाजपत राय ने। सेकंड ऑप्शन सही है, लाला लाजपत राय ने अनहैप्पी इंडिया लिखी थी। और सुन लो मेरी बात, poverty and <coughs> un British rule in India, poverty and un British rule in India बहुत इंपॉर्टेंट किताब है ये, बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि इसको लिखी थी the grand old man, इनको बोलते थे grand old man of India. क्या बोलते थे इनको? Grand old man of India. किसको? दादा भाई नौरोजी। लिख लो, दादा भाई नौरोजी ने लिखी थी ये किताब, दादा भाई नौरोजी, जो भी नाम था इनका पूरा, दादा भाई नौरोजी। लिख लो, Dada Bhai Naoroji, the grand old man of India भी कहते थे इनको, the grand great grand old man of India, Dada Bhai Naoroji, poverty and un British rule in India. और इनका सुन लो मेरी बात, ये बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट थे, अर्थशास्त्री थे। अर्थशास्त्री मतलब पैसे वैसे का हिसाब और सारी चीजें देख लेते थे। तो इन्होंने कहा था ड्रेन ऑफ वेल्थ की थ्योरी दी थी। क्या दी थी? Drain of wealth. इन्होंने कहा था अंग्रेज जो है ना हमारा सारा पैसा उठा के कहां ले आ रहे हैं? बाहर। व्यापार तो करते हैं यहाँ पे और पैसा लेके जाते हैं बाहर। दादा भाई नौरोजी ने ड्रेन ऑफ वेल्थ की भी थ्योरी दी थी और poverty and un British rule in India book लिखी थी, और इनको grand old man of India भी कहते हैं। किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
है ना? समझ नहीं आ रहा क्या? शानवी कोई प्रॉब्लम है क्या? प्रॉब्लम है बेटा? सब ओके है तो थम्स अप करो एक बार सारे लोग, ठीक है। चलिए इसका answer Lala Lajpat Rai, second option. ये याद रखना, पॉवर्टी अनहैप्पी इंडिया यानी नाखुश इंडिया, खुश नहीं है इंडिया, ये तो लाला लाजपत राय ने देख लिया तो उन्होंने बुक लिख दी। लेकिन इंडिया गरीब है, poverty and un British rule in India, अंग्रेजों का जो शासन था उसको गलत कहा, वो किसने लिखी? लाला लाजपत राय, जिनको grand old man of India भी कहते थे। आएगा क्वेश्चन कि किसको, किसका टाइटल था grand old man of India? चार ऑप्शंस होंगे, याद रहना। दादाजी, जो दादाजी होंगे वही तो ग्रैंड ओल्ड होंगे, दादाजी तो ग्रैंड ओल्ड होंगे ना, तो ग्रैंड ओल्ड दादाजी होंगे। तो Dada Bhai Naoroji is a grand old man of India. Poverty and un British rule in India, याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट किताब है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, मैं बता रहा हूं आपको। ड्रेन ऑफ वेल्थ यानी हमारे पैसे को अंग्रेज बाहर कैसे लेके जा रहे हैं, कमाते तो यहाँ पे हैं, चाय का व्यापार सबसे पहले अंग्रेजों ने सबसे पहले चाय का व्यापार किया था इंडिया में, ठीक है, अजमेर से शुरू किया था, अजमेर से, और तंबाकू का भी किया था, समझे मेरी बात। और यहाँ पे व्यापार करते थे, कमाते थे, हमें हंटर से मारे और सारा पैसा लेके बाहर, काम हमारे लोग कर रहे हैं, कमा वो रहे हैं। तो इसीलिए इन्होंने लिख दिया ड्रेन ऑफ वेल्थ, यानी हमारे, हमारे यहाँ का सारा पैसा बाहर जा रहा है। तो ये, ये तो वही सोच पाएगा ना जो पढ़ा लिखा होगा। और इंडिया खुश नहीं है, ये बात किसने देखी थी? लाला लाजपत राय ने। लाला लाजपत राय साइमन कमीशन, डंडे लग गए थे, लाठी लग गई थी, लाला जी को मार दिया था। 1928 साइमन कमीशन आया था ना, Simon go back, Lala Lajpat Rai, याद रखना, इनके साथ जुड़ा हुआ है साइमन कमीशन। चलो, India wins freedom, India wins freedom, good. Vedant को बुक, बुक एंड ऑथर्स अच्छे से आता है, very good, very good. India wins freedom, Priyam Tiwari को भी अच्छे से आता है, गुड, कॉन्फिडेंटली आंसर दिया। पृथ्वी भी सही बता रहा है। पृथ्वी आंसर क्या होगा यार, बताओ यार, तुम यार मुझसे ही खेलते रहते हो ऐसे ऐसे करके, वन टू, हाँ हाँ
सर सर गांधी जी को नहीं होगा क्योंकि गांधी जी तो कुछ साल पहले आज़ादी के पहले मर गए थे।
यार, सच बोलने वाली बात गांधी जी के साथ आएगी, सच बोलने का काम गांधी जी करेंगे, ठीक है। खोज करने का काम जवाहरलाल नेहरू जी का था, डिस्कवरी ऑफ इंडिया, और सच बोलने का काम जो आएगा ना वो गांधी जी करेंगे। अभी, अभी बात हो रही है किसकी? इंडिया विंस फ्रीडम, तो ये अबुल कलाम आजाद साहब ने लिखी थी। किसने? India wins freedom, Abul Kalam Azad sir. बड़े पढ़े लिखे लोग थे ये, स्वतंत्रता सेनानी, माइंडेड लोग।
ठीक है ना? अबुल कलाम आजाद ने इंडिया विंस फ्रीडम, बहुत इंपॉर्टेंट बुक्स है बेटा आजादी से रिलेटेड, आप लोगों को बता रहा हूं मैं, ये बुक्स, यही बुक्स आके टकराएंगे आपके एग्जाम में। अबुल कलाम आजाद साहब ने लिखी थी, और क्या मेरी लिखी हुई बुक थोड़ी आएगी, इन्हीं की आएगी, अबुल कलाम आजाद साहब की इंडिया विंस फ्रीडम। चलो एक और बुक देख लो। Who is the author of famous book Geet Govind? किसने लिखी थी गीत गोविंद? बहुत इंपॉर्टेंट है गीत गोविंद, राधा और कृष्ण के प्यार की कहानी है ना, राधा कृष्ण भगवान के जो, जो रासलीला है उसकी गीत गोविंद किसने लिखी थी? किसने? तुक्का मारो दबा के, कोई एक, कोई दो, कोई तीन, कोई चार, सारे सही हो गए। जयदेव, याद रखना, जय वही करेगा, भगवान की जय करेगा जो, वही तो लिखेगा। ट्रिक से याद करो, भगवान की जो जय करेगा वही तो भगवान के गीत गाएगा। गोविंद के गीत कौन गाएगा? गोविंद के गीत वही गाएगा जो भगवान की जय करेगा। तो जयदेव ने गीत गोविंद लिखी थी, याद रखना। जिस बच्चों को नहीं पता है बिल्कुल कंफ्यूज मत हो, आराम से नोट करो। देखो तुम दिमाग लगा रहे हो, तुम कसरत कर रहे हो, फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो कम से कम मेहनत कर रहे हो। और जैसे ही मैं सही ऑप्शन बता रहा हूं आपको, अच्छा आप बताओ, बताओ who is the author of unhappy India? अब बताओ, अब दिक्कत हुई तुम्हें? किसी को दिक्कत नहीं हुई? तो दिक्कत एक बार होती है भाई, बार बार थोड़ी होगी। तो अनहैप्पी इंडिया तो लाला लाजपत राय, तुरंत आ गया आंसर। नहीं हुई ना, तो आंसर नहीं आ रहा तो होपलेस नहीं होना। अगर आपने पढ़ा ही नहीं है तो मैं भाई क्या दिक्कत है। अब जिस बच्चे ने पढ़ा उसको आएगा। अब जिसे नहीं पता कि पाकिस्तान की राजधानी क्या है उसके लिए बहुत टफ है क्वेश्चन। जिसे, जिसे ये नहीं पता है कि भाई पोलैंड की राजधानी क्या है, है ना, क्या है बताओ पोलैंड की राजधानी? बहुत टफ हो गया ना क्वेश्चन, और बहुत टफ हो गया आपके लिए क्योंकि आपको नहीं पता है। मेरे को पता है तो मेरे लिए ईजी है, एक सेकंड में लगाऊंगा वार्शो, है ना, मैं एक सेकंड में लगा दूंगा। तो देखो जो मुझे नहीं पता है वो मेरे लिए बहुत टफ है। तो ऐसे मत समझा करो, किसी को अगर आता है तो और बहुत जीनियस है, उसने पढ़ा हुआ है इसलिए वो जीनियस है, ठीक है ना। तुम पढ़ लोगे तुम भी जीनियस हो जाओगे। चलो, who is the author of Geet Govind हो गया, अब तो बता दोगे जयदेव, लेकिन मुझे जयदेव के साथ साथ अभी बताना है कालिदास। कालिदास को शेक्सपियर ऑफ इंडिया भी कहते हैं, लिख लो शेक्सपियर ऑफ इंडिया, याद रखना कालिदास को शेक्सपियर ऑफ इंडिया भी कहते हैं। कालिदास को, यानी शेक्सपियर एक तो था बाहर का फॉरेनर, फॉरेनर, लेकिन भारत का शेक्सपियर कालिदास। किसको? कालिदास को। जूलियट सीजर, हैमलेट, ये सारी किताबें शेक्सपियर की हैं।
जूलियट सीजर, हैमलेट, है ना। कालिदास को शेक्सपियर ऑफ इंडिया, भारत का शेक्सपियर कालिदास को कहते हैं। अब सुनना, शकुंतलम एक किताब लिखी है इन्होंने, शकुंतलम बहुत इंपॉर्टेंट किताब है इनकी। मेघदूतम, ये पीछा नहीं छोड़ेगी आपका किताब। शकुंतलम, मेघदूतम बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों किताबें, कालिदास ने लिखी है। बहुत सारी लिखी है इन्होंने, इतनी लिखी इतनी लिखी, फिर लिखते ही चलेगा, रुके ही नहीं। संस्कृत में मेघदूतम, शकुंतलम, ठीक है ना। <clears throat> कालिदास की बात खत्म हो गई। बाणभट्ट, बाणभट्ट हर्षवर्धन के दरबार के कोर्ट पोएट थे। हर्षवर्धन एक राजा था, उसके दरबार के कोर्ट पोएट थे बाणभट्ट। बाणभट्ट ने किताब लिखी है, नोट कर लो, बड़ी इंपॉर्टेंट है, कादम्बरी। क्या लिखी है? कादम्बरी। बाणभट्ट ने कादम्बरी लिखी। <coughs> कोई दिक्कत, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा? मजा नहीं आ रहा तो बंद करें फिर, पढ़ाई तो तुमने सारी कर ही ली है, रिवीजन हो ही गया तुम्हारा। चलो, मजा नहीं आ रहा तुम लोगों को? चलिए, बाणभट्ट ने हर्षवर्धन के दरबार में थे बाणभट्ट, एक कादम्बरी लिखी इन्होंने, ठीक है। मीराबाई भगवान की भक्त थी, मीराबाई भगवान की भक्त थी। कालिदास की मेघदूत, शकुंतलम, जयदेव गीत गोविंद, क्योंकि भगवान के गीत तो जय जय कौन करेगा, जो भगवान का भक्त होगा जय जो करेगा वही गीत लिखेगा, ये बात याद रखना। और दादा तो गोल्ड, वो किसको बोलते हैं, ग्रैंड ओल्ड मैन को दादाजी को ही तो बोलेंगे। तो ऐसे ट्रिक से बेटर चीजों को कनेक्ट रखोगे ना, और दो चार बार रिवाइज किया आपने, कसम से कह रहा हूँ भूलोगे ही नहीं कभी, है ना। ऑप्शन में मिलेगा ही आपको। Which among the following book was written by Mahatma Gandhi? अब बताओ, खोज तो करेंगे कौन? जवाहरलाल नेहरू। डिस्कवरी कौन करेंगे इंडिया की? जवाहरलाल नेहरू। और इधर सच्चाई वाली बात कौन करेंगे? Gandhi ji. My experiments with truth. Gandhi ji बहुत इंटेलिजेंट आदमी थे। जब आपके हमारे, सुनो सारे बच्चे सुनो सुनो, जब आपके और हमारे बाप दादा मतलब घास काटना भी नहीं जानते होंगे ना, तो गांधी जी लंदन गए थे पढ़ने के लिए। और आज भी लंदन जाने के लिए औकात नहीं है बड़े बड़े लोगों की। गलत बोल रहा हूं तो बताओ, मैं कोई गलत बात नहीं बोलता, देखो मैं फैक्ट बोलता हूँ। कोई छोटे मोटे आदमी थे क्या ऐसे टाइम पर लंदन जाना पढ़ना? आज लंदन जाने की औकात नहीं सबकी। जा सकता है कोई इतने आराम से लंदन? बताओ जरा, कितने लोग तुम में से पहले लंदन अभी जा सकते हैं अभी, कि भाई परसों हम लंदन जा रहे हैं, घूमने जा रहे हैं?
मैं नहीं भाई, लंदन जाना बड़ा प्रोसेस है, पूरा पासपोर्ट ये वो, उस जमाने में लंदन चले गए पढ़ने के लिए। और गांधी जी को देख के अंग्रेज अंग्रेज लोग क्यों दहलते थे? बोले यार इसके माइंड बहुत तेज है इनका, ऐसे थोड़ी इनको राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और ये सब बोलते हैं। महात्मा किसने कहा था इनको, कौन बताएगा? महात्मा का टाइटल किसने दिया था? हाँ बताओ बताओ वेदांत।
Sir Rabindranath Tagore.
Rabindranath Tagore ने टाइटल दिया था महात्मा का, याद रखना। बापू किसने कहा था, कौन बताएगा? बापू सबसे पहले हाथ खड़ा किया पृथ्वी ने। पृथ्वी बताओ। हाँ पृथ्वी बोलेगा मैंने बोला था।
सर नहीं।
नहीं बता
सर पता है, पता है।
तो बताओ फटाफट, टाइम वेस्ट क्यों कर रहे हो फिर?
सर सुभाष चंद्र बोस।
सुभाष चंद्र बोस ने बापू कहा था, लिख लो, दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। महात्मा कहा था किसने? रविंद्रनाथ टैगोर ने। और, और बापू का नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। और इनको नंगा फकीर कहा था किसी ने, बोले नंगा फकीर, धोती पहनते थे ना, फकीर थे, देश के लिए लड़ते थे। दे दी हमें आजादी बिना खड़क बिना ढाल, साबरमती के संत तूने कर दिया कमाल। वास्तव में सैल्यूटेड बंदे थे, अंग्रेज दहल जाते थे, ऐसे ही थोड़ी थे। बैरिस्टर मोहनदास करमचंद गांधी है ना, एम के गांधी पूरा नाम था, मोहनदास करमचंद गांधी, अठारह सौ उनहत्तर में जन्म हुआ आपका, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। तो my experiment with truth, Gandhi ji की बात हो गई। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन मुंबई के ग्वालियर टैंक मैदान में, और इन्होंने ही कहा था do and die, करो या मरो, ठीक है। 1942 में कहा था, 1942 में जब जब कहा था अंग्रेजों भारत छोड़ो, क्विट इंडिया मूवमेंट। और इन्होंने, और आराम हराम में किसने कहा था? जवाहरलाल नेहरू ने। याद रखना सारे बच्चे, जो भी बोल रहा हूँ एक क्वेश्चन आ जाएगा एक नंबर का, फिर तुम उल्टे सीधे टिक मार के आ जाओगे, तुम्हें लगेगा ये तो बड़ा आसान है, सीधे टिक मारोगे मिलेगा तुम्हें जीरो अंडा। चलो, who is the author of book a suitable boy? Suitable boy ये किताब किसने लिखी? कितने कॉन्फिडेंस से लोग, मतलब गलत ऑप्शन भी कितने कॉन्फिडेंस से बताते हैं। यस, विक्रम सेठ की किताब है बेटा ये, ए ऑप्शन नहीं आता सीख लो। फर्स्ट ऑप्शन विक्रम सेठ की a suitable boy. Vedant very good. Vikram Seth की बुक है ये, कोई बात नहीं, आपको आज नहीं आता लेकिन आठ तारीख को तो आएगा। अगर आ गई कोई बुक इसी में से तो याद करोगे सर ने बुक कराई थी यार, a suitable boy. Vikram Seth बहुत सूटेबल बॉय थे, ऐसे याद कर लिया करो, विक्रम सेठ आ सूटेबल बॉय। जब तुम किसी का नाम सुना ही नहीं है तुमने, तुम्हारे लिए नई बात हो जाएगी। और जब तुम सुन लोगे यहाँ पे किसने लिखी है किताब, मोहित पांडे, टिक सर ने लिखी।
चलो, ये जो अमर्त्य सेन थे ना बेटा, अमर्त्य सेन जिनका नाम लिखा हुआ है, ये कोई छोटे मोटे आदमी नहीं है, इकोनॉमिक्स का नोबल मिला हुआ है इनको, नोबल पुरस्कार मिला हुआ है, इंडियन है अमर्त्य सेन, लिख लो, नोबल पुरस्कार इकोनॉमिक्स का। चलो नोबल की बात आ गई है तो नोबल खत्म कर देते हैं आज। 1913 में पहला नोबल मिला रविंद्रनाथ टैगोर को लिटरेचर में, ठीक है, शॉर्ट में लिख रहा हूं, लिटरेचर। उसके बाद में 1930, उन्नीस, जिसका डेट याद नहीं रहेगा कोई दिक्कत नहीं है, मैं छोड़ दूंगा, पर आपको पता रहना चाहिए किसमें मिला किसको। उसके बाद सीवी रमन को मिला फिजिक्स में, स्कैटरिंग ऑफ, ठीक है ना, मैं सोचता हूँ जितना हो सके बच्चों को पता रहे, स्कैटरिंग ऑफ लाइट के लिए फिजिक्स में मिला था नोबेल पुरस्कार 1930। उसके बाद सीवी रमन जी के बाद रविंद्रनाथ टैगोर को गीतांजलि के लिए मिला था, याद रखना, गीतांजलि इनकी बुक थी। गौरा भी इनकी बुक है, गौरा, गीतांजलि बहुत बहुत फेमस बुक्स है इनकी, पोयम लिखी हुई है, गीतांजलि में पोयम लिखी है, ठीक है, सीवी रमन। फिर मदर टेरेसा को मिला 1979, मदर टेरेसा को पीस का मिला 1979, मदर टेरेसा को पीस के लिए मिला, शांति के लिए, सेवा करती थी ना लोगों की मदर टेरेसा। कई कंट्रियों की इनको सिटीजनशिप थी मदर टेरेसा के पास। मदर टेरेसा को 1979 में पीस के लिए मिला। पूछ रहे थे किसके लिए मिला, तो रविंद्रनाथ टैगोर को लिटरेचर, सीवी रमन को फिजिक्स, साइंस में मिला था ना फिजिक्स में, स्कैटरिंग ऑफ लाइट। और मदर टेरेसा को 1979 पीस के लिए। फिर मिला अमर्त्य सेन को, अमर्त्य सेन को इकोनॉमिक्स में, इंडियन थे ये, इकोनॉमिक्स, ठीक है। शायद इनको 98 में मिला है, मुझे याद नहीं है, एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है। 98 आपसे डेट वैसे पूछेगा नहीं, जो मुझे अभी क्लियर याद नहीं है वो मुझे अमर्त्य सेन को, लेकिन इकोनॉमिक्स में मिला इनको। इकोनॉमिक्स मतलब, इकोनॉमिक्स का मतलब होता है अर्थशास्त्र, देश की जीडीपी कितनी है, कितने लोगों के लिए पैसा है देश में, कितना नहीं है, ये सारी चीजें कौन देखता है, अर्थशास्त्री, इकोनॉमिक्स लोग देखते हैं, जो अकाउंट्स वगैरह का काम पूरा का पूरा। लेकिन बहुत खतरनाक होते हैं ये लोग, खाली देख के बता देंगे कि क्या, क्या चल रहा है देश में, है ना। अमर्त्य सेन, तो ये इकोनॉमिक्स का नोबेल प्राइज इनको मिला। और एक कैलाश सत्यार्थी को मिला था बेटा 2014 में पीस के लिए, पीस के लिए दो मिले हैं, मदर टेरेसा को और एक कैलाश सत्यार्थी को 2014 में। कैलाश सत्यार्थी, इनको पीस के लिए मिला था। किसके लिए? पीस के लिए, ठीक। नोबल बता चुका हूं मैं आपको, है ना, एल्फ्रेड नोबल के नाम से मिलता है, डायनामाइट का आविष्कार किया था एल्फ्रेड नोबल ने। चलिए आगे चलते हैं, समय बहुत हो रहा है। अमर्त्य सेन को इकोनॉमिक्स, इसका आंसर होगा विक्रम सेठ ने अ सूटेबल बॉय लिखी। चलिए लो, गबन, गोदान, मानसरोवर, निर्मला, कर्मभूमि, ये किसकी किताब है? बहुत इंपॉर्टेंट है। Good Sahil, good Vedant, good good Priyam, Priyam Tiwari ने बताया गुड। अंशुमान शर्मा गलत बता रहे हैं अभी, आयुष्मान गलत बता रहे हैं, शानवी गलत बता रही है, स्वरा क्या बता रही है? स्वरा ऑप्शन क्लियर नहीं हो रहा मुझे, गलत बता रहे हो बेटा। इसका ऑप्शन है मुंशी प्रेमचंद्र। सेकंड, मुंशी प्रेमचंद्र की किताब है गोदान, कर्मभूमि, निर्मला, गबन। अरे किताबें पढ़ ले आदमी तो रोने लग जाए, मुंशी प्रेमचंद ने ऐसा लिख दिया है। बहुत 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 बड़े सब कवि राइटर रहे हैं, कवि रहे हैं ना, बहुत बड़े राइटर रहे हैं। मुंशी प्रेमचंद्र की कहानियां आता नहीं है तो याद रखना। गबन, गोदान, गोदान जो गऊ का दान किया था गोदान, उससे रिलेटेड मानसरोवर, निर्मला और कर्मभूमि, ये किताबें किसकी हैं? ये रिकॉर्डिंग रिवाइज कर लेना एक बार बस, बोलोगे नहीं फिर, अब आप बोलोगे थोड़ी। मुंशी प्रेमचंद्र की किताबें, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं question. Who among the following wrote book test of my life? मेरी लाइफ का टेस्ट, किसकी लाइफ का टेस्ट हुआ? जो बहुत बीमार हुआ होगा उसी की लाइफ का टेस्ट हुआ होगा। टेस्ट किसके होंगे? जो बहुत बीमार होगा। और बीमार कौन हुआ था इनमें से? तुम लोग को पता ही नहीं इसका मतलब। यार युवराज सिंह कैंसर से गुजरे थे, युवराज सिंह ने लिखी फिर टेस्ट ऑफ माय लाइफ. लेकिन इतना जुझारू प्लेयर, इतना बहादुर, इतना जिंदा दिल इंसान कि कैंसर से लड़ाई लड़के भी आ गए। Yuvraj Singh good, Harshraj good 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 बेटा हर्षराज। युवराज सिंह की किताब है टेस्ट ऑफ माय लाइफ, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं, टेस्ट करवा दिया हमने युवराज सिंह जी का। For which book Rabindranath Tagore received Nobel prize? अभी बताया मैंने किस बुक के लिए नोबेल मिला था इनको, 1913 लिटरेचर में मिला था। बुक लिखना मतलब लिटरेचर। अगर, अ, स्कैटरिंग ऑफ लाइट के लिए मिला था सीवी रमन को 1930 में। हाँ जी, गीतांजलि, ये गौरा बीरी की किताब है, ठीक है, इनकी किताबें हैं सारी, लेकिन गीतांजलि के लिए मिला था इनको, ठीक है। सोनार तारी, बांग्लादेश का भी इन्होंने लिखा था राष्ट्रगान, सोनार बांग्ला, दो देशों के लिख दिए, सोनार बांग्ला, रविंद्रनाथ टैगोर। चलो बहुत महान थे लोग भाई। गांधी जी से कितने 8 साल बड़े थे गांधी जी से। ऐसे याद करता हूं मैं तो, एक की डेट ऑफ बर्थ याद करता हूं और उसके बाद आगे पीछे कर लेता हूं। गांधी जी से 8 साल बड़े थे तो 1861। वीडी सावरकर, वीडी सावरकर ने कौन सी किताब लिखी थी इसमें से <coughs> बताओ तो?
तुक्का चल रहा है, तुक्का चल रहा है सबका। अभी एक का भी आंसर, एक का आंसर बस सही आया है। स्वरा सही आंसर दे रही है बस, स्वरा सही आंसर दे रही है। इंडियन इंडिपेंडेंस वॉर, कौन सा? Indian war of independence, V D Savarkar की किताब है, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि इन चारों किताबों को नहीं पढ़ना, ये India wins freedom, Abul Kalam Azad, the sepoy mutiny देख लेना किसी किताब है, मुझे ध्यान नहीं आ रहा, अच्छी किताब है, इसका नाम स्पॉय म्यूटिनी, देख लेना, ठीक है। Sepoy mutiny, the sepoy mutiny was written by, spelling बोलूं क्या मैं तुम लोगों को रिपीट कर रहा हूं मैं, स्पेलिंग देख लेना, S E P O Y, दिख रहा है ना क्लियर सब बच्चों को? S E P O Y M U T I N Y, sepoy mutiny, ये किताब जरूर देख लेना किसकी है। Sepoy mutiny was written by, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, स्पॉय म्यूटिनी। चलिए स्पॉय म्यूटिनी भी मैं ध्यान करता हूं, बताता हूं आपको सबको, ठीक है। थोड़ा सा मेरे को दिमाग में तो आ रहा है, मेरे जुबान पे नाम नहीं आ रहा उनका। एम से उनका नाम है, स्पॉय म्यूटिनी रिटर्न बाय मजूमदार, है मजूम, हाँ मजूमदार ऐसे करके नाम, मजूमदार आरसी करके इनका नाम है, देख लेना एक बार आप लोग चेक करना, ठीक है। स्पॉय म्यूटिनी। अब ये बताओ कि पृथ्वीराज रासो, पृथ्वीराज चौहान के पृथ्वीराज चौहान के दरबारी कवि कौन थे? यार पृथ्वीराज का नाम आ गया, पृथ्वीराज ऐसे कर रहा है, शर्मा रहा है, पृथ्वीराज रासो। पृथ्वीराज तुमको इसका आंसर पता होना चाहिए, बता रहा हूं मैं तुम्हें, पेनल्टी लग जाएगी। पृथ्वीराज देखो, पृथ्वीराज चौहान जो राजा थे, इनके दरबारी कवि थे कौन? चंद्रवरदाई। क्या नाम था उनका? चंद्रवरदाई। तो ये जो चंद्रबरदाई थे ना, इन्होंने ही पृथ्वीराज के चरित्र को लिखा है उसमें, पृथ्वीराज रासो में एक किताब लिखी चंद्रबरदाई ने। फोर्थ ऑप्शन चंद्रबरदाई जो कवि थे, जैसे कालिदास जो है ना, कालिदास वो विक्रमादित्य चंद्रगुप्त सेकंड के दरबारी कवि थे, विक्रमादित्य के कालिदास। और तुलसीदास को अकबर बुला रहा था, समझे, तुलसीदास जी को अकबर बुला रहा था, तो उन्होंने छंदों में जवाब दिया था, वो कवि नहीं बने, बोले उनको बोलो हमारे दरबार में आ जाए, नवरत्नों में ऐसे कुछ बोला अकबर ने। तो बोले कि अब मतलब अब क्या होंगे तुलसी नर के मनसबदार, जब भगवान मन में बैस गए तो नर के मनसबदार नहीं होंगे हम, जबकि वो अपने बाद दूसरी पोस्ट दे रहे थे तुलसीदास जी को, नहीं गए। तो चंद्रबरदाई दरबारी कवि थे पृथ्वीराज चौहान के, कालिदास किसके? चंद्रगुप्त सेकंड के, विक्रमादित्य के।
है ना? तो दरबारी कवि होते थे। जैसे कभी आए थक वक के बोले, यार थोड़ी कविता सुनाओ, एंटरटेनमेंट करो, तो सुना देते थे कुछ कविता। तो चंद बरदाई ने पृथ्वीराज रासो लिखी थी, याद रखना, गलती मत करना। चलो बहुत तेज चलना है। Who is the author of the book named Wings of Fire and Ignited Mind? Wings of Fire और Ignited Mind, yes very good. Srijan Singh बिल्कुल सही बता रहे हैं। सृजन सिंह, साहिल ने भी अच्छा बताया, पृथ्वीराज भी सही बोल रहा है, लेकिन पृथ्वीराज को डाउट है इसलिए दांतों को ऐसे कर रहा है, पीस रहा है, है ना? मेरे को शक्ल से पता लग जाता है। लड़कियों में देखो कौन सही बोल रहा है। रुद्राक्षी बिल्कुल सही बोल रही है, प्रियम तिवारी सही बोल रहे हैं, शिवान शानवी गलत बोल रहे हो बेटा। विंग्स ऑफ फायर तो एक ही आदमी तो लग सकता है, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, जिसने क्या किया, ब्राह्मोस ब्राह्मोस मिसाइलें, हाँ, आग लगा दी पूरा एकदम। Doctor APJ Abdul Kalam nuclear test में सबसे बड़ा हाथ इन्हीं का था। अगर दो माँ के लाल ना होते ना, अटल बिहारी वाजपेयी जी और एपीजे अब्दुल कलाम जी, तो न्यूक्लियर ब्लास्ट 1998 में इंडिया, समझ रहे हो आप? एक ही बात बोल दी थी अटल जी ने कि अब्दुल कलाम जी, जिंदगी का एक ही एक ही मकसद है, इंडिया को, भारत को परमाणु राष्ट्र बनाना है, वर्ल्ड में कोई आंख नहीं दिखा सके हमें, तो कर दिखाया ना दोनों ने मिलके। ये पार्टी वार्टी वाले चक्कर में नहीं फंसना हमें, हमें तो देखना जिसने देश के लिए अच्छा काम किया है, हम तो उसकी बात करेंगे। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम राष्ट्रपति भी रह चुके भारत के। विंग्स ऑफ फायर, देखो मिसाइलों में क्या है, विंग्स ही तो होते हैं फायर के। फायर, विंग्स ऑफ फायर किसके होंगे? मिसाइल्स के। और मिसाइल मैन किसको कहते हैं? याद रखना, इंडिया का मिसाइल मैन भी नहीं वो कहते हैं। चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अरे यार, एक बुक है पंचतंत्र, एक बुक है पंचतंत्र, विष्णु शर्मा, लिख लो पंचतंत्र की कहानी है ना जो, विष्णु शर्मा, लिख लो, बड़ी इंपॉर्टेंट बुक है, आ जाएगा। Panchatantra was written by Vishnu Sharma. और आर के नारायण का नाम लिखा हुआ है। मालगुडी डेज आता है, एक नाटक है ना मालगुडी डेज, देखा डीडी नेशनल पे मालगुडी डेज करके। सर आर के नारायणन जी ने किया उसमें कुछ कमाल, मुझे लगता है ऐसे आर के नारायणन वहीं से कनेक्टेड है, इसको चेक कर लेना एक बार, आर के नारायणन मालगुडी डेज से है क्या। तो विष्णु शर्मा पंचतंत्र बहुत इंपॉर्टेंट है, पंचतंत्र की कहानियां बच्चे बहुत देखते थे ना, देख लेना विष्णु शर्मा का नाम, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, मेरे को याद आ गई। ठीक, चलो आगे चलते हैं, छूटना नहीं चाहिए कुछ भी। Arya Samaj, Swami Dayanand Saraswati was the author of, Swami Dayanand Saraswati ने एक किताब लिखी थी जिन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी 1875, एक किताब लिखी थी आर्य समाज की स्थापना, स्वामी दयानंद सरस्वती समाज सुधारक थे, एक किताब लिखी थी। गलत मत बताना, इसमें सारी किताबें बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बच्चे ने सही आंसर दिया है बिल्कुल।
दो बच्चा सही दे रहा है आंसर, हिमा-, हिमांशु सही आंसर दे रहा है बेटा। फोर्थ ऑप्शन सत्यार्थ प्रकाश, इनकी किताब है सत्यार्थ प्रकाश, याद रखना इन्होंने किताब लिखी थी सत्यार्थ प्रकाश। नील दर्पण दीन बंधु मित्रा, किसने लिखी थी? बहुत दीन बंधु मित्रा, दीन बंधु मित्रा याद रखना किसने नील दर्पण लिखी? दीन बंधु मित्रा ने नील दर्पण, ठीक है। उसके बाद रिनायंस इन इंडिया, पुनर्जागरण, भारत का पुनर्जागरण, ये किसने लिखी किताब? बड़ी इंपॉर्टेंट है, अरविंदो घोष। किसने लिखी? अरविंदो घोष। अरबिंदो घोष ने लिखी थी the renaissance in India, renaissance in India, पुनर्जागरण, भारत का पुनर्जागरण, द रिनाइसेंस इन इंडिया लिखी थी अरबिंदो घोष ने। नील दर्पण इंपॉर्टेंट है, दीनबंधु मित्रा। और ये वाली किताब सत्यार्थ प्रकाश ये लिखी थी दयानंद सरस्वती जी ने। इसका आंसर आएगा दयानंद सरस्वती जी ने सत्यार्थ प्रकाश लिखी थी, ठीक है। नील, नील, नील दर्पण, Deenbandhu Mitra, the renaissance in India यानी पुनर्जागरण भारत का, अरविंदो घोष। चले आगे जल्दी से। Which among the following book is not written by William Shakespeare ने इनमें से कौन सी किताब नहीं लिखी थी? <coughs> यस, जंगल बुक किसने लिखी थी बताएगा कोई? जंगल बुक, ये तीनों किताबें लिखी है उसने। हैमलेट, यस वेदांत बताओ, रोमियो एंड जूलियट और जूलियट सीजर, ये सारी रोमांटिक किताबें। हाँ बेटा,
Sir Rudyard Kipling.
Rudyard Kipling ने लिखी है, वेरी गुड। इसका नाम था रुडियार्ड किपलिंग, याद रखना। रुडियार्ड किपलिंग ने द जंगल बुक लिखी, इंपॉर्टेंट किताब है, नोट कर लो। ये Julius Caesar, Romeo and Juliet, ये सारी किताबें कौन लिखता था? शेक्सपियर। और भारत का शेक्सपियर किसे कहते थे? कालिदास जी को, है ना। रोमांटिक किताबें, रोमांस वाली, जूलियट सीजर, हैमलेट, है ना, ये रोमियो एंड जूलियट, दो प्रेम करने वालों की किताबें। कौन लिखेगा भाई? शेक्सपियर तो लिखेगा, विलियम शेक्सपियर। और भारत का शेक्सपियर कालिदास, शकुंतलम, मेघदूतम, कालिदास। और जंगल बुक लिखी थी Rudyard Kipling, K for Kipling. Shanvi समझ में आ रहा है बच्चों? रुद्राक्षी किपलिंग, हाँ रुद्राक्षी क्या बोल रहे हो बेटा? इसका नाम है रुडियार्ड किपलिंग। मैं समझ गया शानवी को कुछ स्पेलिंग में मिस्टेक हो, मिस्टेक कुछ हो रही होगी दिक्कत। देखो रुडियार्ड, ये आर है, किपलिंग, इसका नाम बेटा देख लेना एक बार, है ना, सर्च कर लेना, कोई स्पेलिंग इधर उधर हो गई हो मान लो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन रुडियार्ड किपलिंग ने द जंगल बुक लिखी थी। जंगल बुक देख के तो मेरे को एक चीज याद आ जाती है, जंगल जंगल बात चली है पता चला है, बड़ा मस्त लगता है मुझे वो सॉन्ग, बड़ा मस्त, मेरे बचपन का फेवरेट है ना। क्या क्या धुन में गाते हैं ना, जंगल जंगल बात चली है। चलो तो Jungle Book is written by Rudyard Kipling, Julius Caesar, Romeo Juliet, Hamlet. ये तीनों किताबें किसने लिखी हैं? विलियम शेक्सपियर ने। लेकिन ये बोल रहा है नॉट, बोल रहा है किसने, इनमें से कौन सी नहीं लिखी है। तो the Jungle Book is not written by William Shakespeare, it is written by Kipling, Rudyard Kipling. Vedant very good बेटा, वेरी गुड, वेरी नाइस। बच्चे कोशिश तो कर रहे हैं कम से कम। बताओ इसका क्लियर है ना ये आपको? ध्यान से पढ़ो एक बार। देखो देखो वेदांत ने खाली एक ऑप्शन पढ़ा, सिर्फ एक ऑप्शन, पहला पढ़ते ही उसने आंसर बता दिया, पहला पढ़ते ही आंसर बता दिया उसने, उसने ज्यादा दिमाग नहीं लगाया क्योंकि बाकी में है ही नहीं। हैरी पॉटर देखा उसने, जेके रॉलिंग थर्ड, फर्स्ट का थर्ड सिर्फ फर्स्ट, फर्स्ट ऑप्शन में ही है, एलिमिनेट कर दिया बाकी उसने, बाकी कुछ देखा ही नहीं। वेरी गुड, सारे बच्चे अच्छा आंसर दे रहे हैं, वेरी गुड, यही होगा। देख लो, एक तो हैरी पॉटर जेके रॉलिंग ने लिखी है, हैमलेट कौन लिखेगा? विलियम शेक्सपियर, तो सेकंड का सेकंड। और मेन कैंप, एक एक बुक है मेन कैंप, देखो आपको पता भी नहीं है लेकिन आपने ऑप्शन सही बता दिया ना, तो यही तो स्ट्रेटजी होती है एग्जाम की। मेन कैंप लिखी थी एडोल्फ हिटलर ने, वही हिटलर जिसने सेकंड विश्व युद्ध करवाया था, पोलैंड पे अटैक करवा दिया था उन्नीस सौ उनतालीस में। जर्मनी के एडोल्फ हिटलर ने पोलैंड पे अटैक किया और उन्नीस सौ उनतालीस से लेके पैंतालीस तक दूसरा विश्व युद्ध, इसी ने ये किताब लिखी थी एडोल्फ हिटलर ने, ठीक है। और इग्निटेड माइंड्स तो पता ही है आपको, अभी बताया मैंने, इग्निटेड माइंड्स और wings of fire Abdul Kalam sir की किताब है, ठीक है। कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए आप सबको।